Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है निधि। दोस्तों, इन फर्स्ट भारत ने अपना पहला विंटर expedition लॉन्च कर दिया है Arctic सर्कल की तरफ, Arctic पर। यानी कि अब 12 महीने Arctic एरिया की जो रिसर्च है वो हमारे साइंटिस्ट यहाँ पर कर पाएंगे। ये क्यों इतना महत्वपूर्ण है, क्यों इसके बारे में हम बात कर रहे हैं, यही आज मैं डिस्कस करने वाली हूँ आपके साथ। पहले न्यूज़ देख लेते हैं। So India's historic first winter expedition to Arctic flagged off. India set to man its Arctic base around the year. पूरे साल भर अब हमारा जो बेस होगा वो Arctic में होने वाला है। अ, नई जो रिसर्च डेवलपमेंट्स हैं वो यहाँ से पूरे साल अब हमें मिलती रहेंगी, वो रिसर्च की जा सकती हैं। ठीक है, बिफोर मूविंग फॉरवर्ड ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है, you can see it all here. ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं मेरी सभी क्लास के अपडेट शेड्यूल्स पीडीएफ्स के लिए। एन डी लाइव टेन मेरा कोड है जिसका इस्तेमाल करके आप सब्सक्रिप्शंस ले सकते हैं unacademy के और अपनी तैयारी को सही डायरेक्शन जा सकते हैं। करोल बाग, मुखर्जी नगर, करोल बाग और मुखर्जी नगर सेंटर्स में हमारे कोर्सेज शुरू हो रहे हैं। ड्यूरेशन आप यहाँ देख सकते हैं, पंद्रह महीने, चौबीस महीने और बारह से पंद्रह महीने का कोर्स भी है, जहाँ पर प्लस सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट्स भी आपको यहाँ मिल जाएंगे। पच्चीस छब्बीस के फाउंडेशन कोर्सेज हैं। बैचेस तीस तारीख से शुरू हो रहे हैं, चौबीस तारीख तक आपको ये ऑफर अवेल आप कर सकते हैं, जहाँ पर फोर्टी परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल रहा है मेरे कोड एन डी लाइव टेन के साथ। तो अगर आप ऑफलाइन सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो अभी जाइए ले लीजिए with my code N D live ten. यहाँ मैं आपको बता दूं कि ऑफलाइन सेंटर्स के जो unacademy सेंटर्स हैं उसके, अ, यू एस पीज़ क्या हैं। देखिए, आपको यहाँ पर ना केवल ये पूरा कोर्स मिलेगा, मिलेगा, आपकी पूरी तैयारी कराई जाएगी, इसके अलावा आपको ऑफलाइन current affairs की क्लासेस भी मिलेंगी, मैगजीन का बेनिफिट मिलेगा, वाईफाई आपको यहाँ मिलता है, इंटरनेट फैसिलिटी आपके पास होती है, लाइब्रेरी फैसिलिटी हमारे पास है यहाँ पर, वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर मिलता है। तो अपनी तैयारी को सही जगह पर सही लोगों के साथ कीजिए so that you can crack the exam. इसी के साथ मुखर्जी नगर अगर सेंटर की मैं बात करूँ, these are the courses which are available. Again code आपको यूज़ करना है N D live ten to avail forty percent discount, आपको चालीस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। कोर्स पच्चीस तारीख से शुरू हो रहा है, चौबीस दिसंबर तक ही आपको ऑफर मिल रहा है यहाँ पर। ठीक है, इसी के साथ साथ प्रयागराज यूपी में भी हम बहुत जल्दी अपना सेंटर शुरू करने वाले हैं। पच्चीस तारीख से यहाँ पर बैचेस शुरू हो जाएंगे। यहाँ पर आपको upsc के लिए एक क्रैश कोर्स मिल रहा है दो हज़ार चौबीस के एस्पिरेंट्स को, उसके साथ पच्चीस के एस्पिरेंट्स, पच्चीस छब्बीस के एस्पिरेंट्स के लिए ये कोर्सेज अवेलेबल हैं। इस सेंटर की एक और खासियत ये है कि यहाँ पर आपको यूपी पीसीएस की तैयारी करने का मौका भी मिलेगा at a very very discounted price, जो आप देख सकते हैं यहाँ पर। कोड आपको यूज़ करना है एन डी लाइव टेन। दोस्तों, बैचेस पच्चीस तारीख से शुरू होंगे, चौबीस तारीख तक आप एनरोल कर लीजिए so that you can avail the benefits. इस नंबर आप कॉल कर सकते हैं to avail, to discuss anything that you want to, और कोई भी डाउट कंफ्यूजन। चलिए अब बात करते हैं न्यूज़ की। सो, भारत ने मंडे को लॉन्च किया अपना maiden winter session to Arctic. ठीक है, जिससे कहीं ना कहीं हमारी जो रिसर्च है अराउंड द ग्लोबल क्लाइमेट उसको एक बूस्ट मिलने वाला है। सी लेवल्स के अराउंड जो हमारी रिसर्च चल रही है, बायोडाइवर्सिटी, तो बेसिकली इन तीन एरियाज में global climate, sea levels and biodiversity की जो रिसर्च भारत की चल रही है उसको एक मेजर बूस्ट मिलेगा इस तरह के expedition से, इस तरह के मिशन से। Union minister of earth sciences Kiren Rijiju ने इसको फ्लैग ऑफ किया इस मिशन को, और इसका उद्देश्य बेसिकली यही है कि पूरे साल भर तक हमारी प्रेजेंस रहे at Himadri research station. Himadri research station जो हमने स्टैब्लिश किया 2007 में, इसके बारे में आगे मैं आपके साथ बात करूंगी, इन नॉर्वे। पिछले साल ही सरकार ने रिवील किया था Arctic पॉलिसी को, जहां पर इंक्लूड किए गए थे plans for new research stations, कि नए रिसर्च स्टेशंस आएंगे, सैटेलाइट्स होंगी, इनको लाया जाएगा, and the ground stations in the area. So हमारे देश की uh, चार साइंटिस्ट की एक टीम है जो स्टार्ट कर रही है इस मेडन विंटर जर्नी को Arctic रीजन में, और इनका उद्देश्य है कि वो कंडक्ट करेंगे एटमॉस्फेरिक ऑब्जर्वेशंस को ड्यूरिंग दी पोलर नाइट्स। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो पोल्स होते हैं वहाँ पर, स्पेशली अगर मैं नॉर्थ पोल की बात करूँ तो लंबी रातें होती हैं, दोनों ही पोल्स पर ऐसा होता है कि एक बार ऐसा होता है कि पूरा 24 घंटे की रात ही होगी, 24 घंटे का दिन ही होगा, because of the rotation and revolution of the earth, है ना, rotation on its axis and revolution around the sun, जिसकी वजह से ये जो दिन और रात है वो बहुत लंबे होते हैं पोल्स में, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर आवर्स, मतलब ट्वेंटी फोर आवर्स तक के भी नाइट्स होती हैं, ठीक है। तो उस समय की atmospheric observation specially in the winters, जब पृथ्वी इस पोजीशन पर है अवे फ्रॉम दी सन, है ना, तो यहाँ पर क्या होगा, पोल पर ट्वेंटी फोर आवर्स की रात होती है, नाइट होती है। तो विंटर्स में ये expedition किया जा रहा है, ये पूरा एटमॉस्फेरिक ऑब्जर्वेशन के लिए इन पोलर नाइट्स में एरोरल चेंजेस जो होते हैं उनको स्टडी करने के लिए और साथ में वेरिएशन इन सी आइस को मॉनिटर करने के लिए, ठीक है। अभी जो वर्क है इससे क्या होगा, इससे कहीं ना कहीं हमें कुछ इंसाइट्स मिलने वाले हैं into the interaction, the complex interaction between the Arctic climate और इंडियन मानसून सिस्टम। कहीं ना कहीं Arctic क्लाइमेट का प्रभाव भारत के मानसून पर भी पड़ता है, ठीक है। वो it's a little geography here जो बहुत डिटेल में नहीं जा पाएंगे फिलहाल हम, लेकिन ऑब्वियसली वी ऑल नो, है ना, विंड मूवमेंट एक्सेट्रा की वजह से भारतीय मानसून सिस्टम पर भी प्रभाव पड़ता है और ये कहीं ना कहीं कॉन्ट्रीब्यूट करता है, मतलब इससे क्या होगा, स्टडी से ये हमें हेल्प करेगी to contribute to the broader understanding of global warming effects. जो ग्लोबल वार्मिंग इफेक्ट्स हैं उसकी भी एक बेहतर अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर हम इस स्टडी से ले पाएंगे, जान पाएंगे। सो, भारत का पहला रिसर्च स्टेशन जो है at the international Arctic research base Himadri, Himadri है जो भारत का रिसर्च सेंटर है, यहाँ पर स्टेशन है, वो 1200 किलोमीटर लोकेटेड है away from the north pole, north pole से 1200 किलोमीटर के डिस्टेंस पर लोकेटेड है। ये जो स्टेशन है इसको बेसिकली क्यों शुरू किया गया था, क्यों स्टार्ट किया गया था, टू कंसिडर द सस्टेन्ड इंटरेस्ट जो हमारे साइंटिस्ट ने शो किया था in pursuing the scientific studies, कि आगे इसमें रिसर्च किया जाए इन दिस पर्टिकुलर एरिया, इस पूरे एरिया की रिसर्च की जाए और एक्सटेंसिव फील्ड प्रोवाइड की जाए इन साइंटिस्ट को और लेबोरेटरी सपोर्ट जो रिक्वायर्ड है for pursuing research activities in the Arctic. तो ना केवल ये पढ़ाई पढ़ने के लिए यहाँ पे जो पूरा एरिया है उसकी साइंटिफिक स्टडीज़ के लिए, बट की ऑल्सो एक्सटेंसिव फील्ड प्रोवाइड करने के लिए और लेबोरेटरी सपोर्ट जो रिक्वायर्ड है इन रिसर्च एक्टिविटीज़ के लिए, इस वजह से ये स्टेशन ओपन किया गया था जो जिसका नाम है हिमाद्री। नाउ हिमाद्री जिसको हम India का गेटवे भी कहते हैं Arctic रिसर्च के लिए, 2007 में इसकी शुरुआत हुई थी और यहाँ पे तब से ही भारत की प्रेजेंस देखने को मिलती है और ये स्टेडिली ग्रो भी हो रही है with the establishment of the research base Himadri in the Norway's Svalbard region. ठीक है, नॉर्थ पोल नॉर्वे वाले रीजन में है। करंटली यहाँ पर अबाउट 180 डेज तक लोग रहते हैं, मतलब साइंटिस्ट रहते हैं पूरे साल में, पूरे साल भर नहीं रहते। इसीलिए विंटर expedition जो है पहला expedition है, मेडन है, जिसमें सर्दियों में भी हमारे जो साइंटिस्ट हैं वो वहाँ पर रहने वाले हैं और रिसर्च कंडक्ट करेंगे। एंड it, इसने अभी तक होस्ट किया है मोर देन 400 इंडियन रिसर्चर्स को, जिन्होंने अभी तक 200 विजिट्स किए हैं टू स्वालबार्ड। ये स्टेशन फोकल पॉइंट है सभी भारतीय एक्सप्लोरेशंस के लिए और जो भी Arctic एनवायरनमेंट की स्टडी है उसके लिए भी, जो कि बेसिकली अल्टीमेटली क्या होगा, जो इस तरह की रिसर्च और स्टडीज़ होती हैं जो कि इस तरह के रीजन्स में होती हैं, वो ultimately they contribute to global understanding of the region, वैश्विक स्तर पर इसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हिमाद्री को इक्विप किया गया है for observation during polar nights, जो कि 24 घंटे से भी ज़्यादा लंबी होती हैं। एंड uh, इसमें सप्लाई किए गए हैं special winter gear, transport, logistic support from the Norwegian agencies, ताकि ये लोग यहाँ रह सकें और अच्छे से पूरा रिसर्च जो उनको करना है वो उसको ढंग से कर सकें। ठीक है, objectives क्या होंगे इस expedition के? सबसे पहला ऑब्जेक्टिव तो ये होगा कि इफेक्ट्स क्या है Arctic वार्मिंग के ग्लोबल क्लाइमेट पे। इस तरह से Arctic का रीजन जो है यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, वार्मिंग हम आगे पढ़ेंगे, उसका इम्पैक्ट ग्लोबल क्लाइमेट पर क्या होता है, including its impact in India, on India, Bharat पे इसका क्या प्रभाव है। इसके अलावा to explore the connections between Arctic sea ice loss and extreme weather events in India. जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर यहाँ से इसका प्रभाव जो Arctic रीजन है इसका प्रभाव कहीं ना कहीं भारत के मानसून पर भी पड़ता है। तो यहाँ पर जो Arctic सी आइस लॉस है उसका प्रभाव हमारे एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स पे क्या होता है, ये भी यहाँ पर कनेक्शन एक्सप्लोर किए जाएंगे कि ये क्या एक्चुअल में प्रभाव पड़ता है, किस एक्सटेंट तक पड़ता है। इसके अलावा to enhance understanding of the intensification of Arabian Sea cyclone, जो अरेबियन सी में साइक्लोन्स आते हैं उनका जो इंटेंसिफिकेशन है वो कितनी इंटेंस होते हैं, उसके लिए भी अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर एनहांस करने के लिए expedition को कह सकते हैं कि महत्वपूर्ण इसका उद्देश्य है, ऑब्जेक्टिव है। significance क्या होगा इस India के विंटर प्रेजेंस का? तो ये जो डिसीजन लिया गया है विंटर expedition का, ये कहीं ना कहीं नोटेबल शिफ्ट मार्क करता है भारत के पोलर रिसर्च स्ट्रैटेजी में। अंटार्कटिका में ऑलरेडी वी हैव दक्षिण के नाम से है ना, तो ये बहुत ही एक you know shift है in India's polar research strategy, इसलिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये जो मूव है कहीं ना कहीं अलाइन करता है भारत को बाकी सभी देशों के साथ जो कि एक्टिवली इन्वॉल्व है in the winter activities in Arctic. मैंने आपको बताया कि ऑलरेडी कुछ देश हैं जो यहाँ पर इन्वॉल्व होते हैं in the research and exploration etcetera during the winter season also, तो भारत भी इसमें अलाइन हो जाएगा।
जिससे कि जो रिसर्च पॉसिबिलिटी का जो स्कोप है वो एक्सपैंड हो जाएगा। इसके अलावा जो विंटर expedition है ना केवल भारत का कमिटमेंट है to expanding its scientific frontiers, बल्कि एक स्टेप फॉरवर्ड है जिससे कि हम फॉस्टर कर सकते हैं इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस को in understanding of planet's climatic climate dynamics. ठीक है, अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे जो जो टेम्परेचर राइज हो रहा है, जो ग्लोबल वार्मिंग का इम्पैक्ट है उसको यहाँ पढ़ा जाएगा। तो इम्पैक्ट ऑफ वार्मिंग हुआ क्या है, तो यहाँ मैं आपको बता दूँ कि पिछले सौ सालों में अगर हम बात करें तो Arctic रीजन में जो टेम्परेचर है वो चार डिग्री से ज़्यादा बढ़ चुका है, चार डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा बढ़ चुका है ऑन एन एवरेज। और 2023 अभी तक का वार्मेस्ट ईयर रिकॉर्ड किया गया है इस रीजन में। इसके अलावा जो एक्सटेंट है Arctic सी आइस का वो भी डिक्लाइन हो रहा है और उसका डिक्लाइन होने का जो रेट है इट्स थर्टीन परसेंट पर डेकेड, तेरह प्रतिशत पर डेकेड ये डिक्लाइन हो रहा है जो एक्सटेंट ऑफ आइस है यहाँ पर, ऐसा बताया गया international intergovernmental panel on climate change के द्वारा। आईपीसीसी ने इसके बारे में बताया है अकॉर्डिंग टू आईपीसीसी। और इस रेट पे अगर Arctic का जो आइस है वो डिक्लाइन हो रहा है तो ये पूरा का पूरा रीजन आइस फ्री हो जाएगा in less than twenty years, अगले बीस सालों से कम में ही आइस फ्री रीजन हो जाएगा, जिसका प्रभाव डेफिनेटली अक्रॉस द ग्लोब सब पर पड़ेगा और भारत पर भी पड़ेगा। अगर हम भारत के के Arctic में प्रेजेंस की बात करें तो India ने साइन किया, एक्सक्यूज मी, India ने साइन किया था Svalbard treaty in Paris in 1920, जिसके बाद ये डिसाइड हुआ था कि we will have a you know station there, लेकिन वो इस स्टेशन को आने में बहुत समय लगा और 2007 में पहला भारतीय expedition गया था जिसमें हमने पांच साइंटिस्ट को भेजा था to visit the International Arctic Research Facility in this region with the purpose of initiating studies in Arctic microbiology, atmospheric sciences and geology. ठीक है, 1920 में ट्रीटी साइन करके 2007 में हमने ये बेस स्टैब्लिश किया यहाँ पर। पहली बार भारतीय expedition 2007 में यहाँ पर गया था, ठीक है, इस रीजन को स्टडी करने के लिए। अब अगर हम Arctic रीजन की बात करें तो ये प्लैनेट का सबसे नदर्न मोस्ट रीजन है, नॉर्थ मोस्ट रीजन है ये पूरा का पूरा रीजन जो है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अधिकतर साइंटिस्ट जो है वो Arctic को अक्सर डिफाइन करते हैं region north of the Arctic circle. तो अगर मैं यहाँ पर आपको ये हमारा ग्लोब मान लीजिए, ये इक्वेटर है ज़ीरो डिग्री पर, उसके बाद Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, ये Arctic सर्कल है 66.5 डिग्री पर। इसके जो नॉर्थ का रीजन है इसको Arctic डिफाइन किया गया है, इसको Arctic कहा जाता है, ठीक है, Arctic सर्कल के नॉर्थ का रीजन, और इक्वेटर के भी नॉर्थ में ही है ये, ये इक्वेटर है ज़ीरो डिग्री, इसके भी नॉर्थ में है, ठीक है। Arctic ओशन जो बेसिन है और जो नदर्न सेक्शंस हैं यहाँ पे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं क्या क्या है इसमें है। इस पूरे रीजन में you see Scandinavian जो कंट्री है, उसके अलावा रशिया आपको देखने को मिल जाएगा, you have Canada here, then you have Greenland here, है ना। इसके अलावा यूएस का जो अलास्का रीजन है वो भी यहाँ पर देखने को मिलता है। ये पूरा का पूरा जो है, ये जो रीजन्स हैं ये इंक्लूडेड है इन दिस Arctic सर्कल, ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ मैं आपको बता दूं कि Arctic जो है ये ऑलमोस्ट कवर्ड है पानी से, इसमें पानी है और अधिकतर इसमें पानी फ्रोजन है, जमा हुआ है। ग्लेशियर्स और आइसबर्ग्स जो हैं ये एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पर फ्रोजन फ्रेश वाटर फिनोमिना के। रियलिटी में Arctic ग्लेशियर्स और आइसबर्ग्स जो हैं वो 20% तक जो विश्व भर का फ्रेश वाटर है उसको सप्लाई करते हैं। और मेजॉरिटी ऑफ Arctic जो है on the other hand is the liquid salt water of Arctic Ocean basin, ठीक है। Arctic ओशन बेसिन का सॉल्ट वाटर है ये अधिक मेजॉरिटी। यहाँ पर कुछ एरियाज जो हैं ओशन सरफेस के वो फ्रोजन रहते हैं पूरे पूरे साल भर तक, और ये जो फ्रोजन सॉल्ट वाटर होता है इसको सी आइस के नाम से भी रेफर किया जाता है। So that was it about it guys. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest. Thank you so much. God bless. Take care.